लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकन को प्रेस करें वेदांत विज्यन्य वईभव भक्ता भोग्या स्रीवें कटाचलवते तवसुप्रभातं। करें लेटेस्ट सकते लेटेस्ट अल्ट्रा चैनल्स करें तवसुप्रभातं। कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो, कर दो कर दो थो कर दो कर दो कर दो कि अग्रून प्रश्टेंग कि अग्रून हो टेजिए आज जनम दिन है जनम दिन मेरा सर्थ मुबारख हो तुम्हारा नहीं च्छोटे मालिक का ओ शाम को साथ बजए एक शांदर पार्टी होने चाहिए हमारे सब मिलने वालों को फोन करो फोन कर दू मैं सर नहीं मैं तुपिद सुनो हम शाम के हुआई जा सकते हुआ यहास सकते वाट टो यू में आज हमारे बेटे का जनम दिन है और आज के दिन हम दुनिया के किसी भी कोने में हो घर गर जरूर पहुँचते हैं आज की फ्राइ तो चार्ट टेरोप्लेन क्या निकल पड़े थैंक्यू अरे बड़े माली का रहा है छोड़े माली का रहा है सर उपर तो नहीं है उस कमरे में भी नहीं तो फिर का रहा है मैं वहा हूं जहा है मैं वहा हूं जहा है मस्तियां शोखियां बिजलियां तिजलियां मैं वहा हूं जहा है मस्तियां शोखियां बिदिलिया तिदिलिया कर लो प्यार जवानी में कर लो प्यार जवानी में ये काम जरूरी है पर लो प्यार जवानी में ये काम जरूरी है वरना जिन्दगाने की तस्वीर दूरी है ये हसी महपिले मिलेगी फिर कहां मैं वहा हूं जहां है मस्तिया शोखिया पिजलिया पिजलिया वहा हूं जहा हूं जहा है मज़ा जवानी का यारो ना लिया जवानी में तो सोचो आखर हमने क्या किया जवानी में प्यार किना किस तरह बीतेंगे दिन जवान मैं वहा हूं जहा है मस्तिया शोखिया पिजलिया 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 अब किया जवानी कि अब किया चार चांड लगाए हमारे नाम को आज से तुम्हारा अपने दोस्तों से मिलना जुलना बन कल तुम कश्मिर जा रहे हो वहा क्या ओफिस की देखबाल करोगे लेकिन डैड मैं हम कुछ सुनना नहीं चाहते उस काम की तुम्हें समझ नहीं तुम्हां का मैनेजर तुम्हें समझाएगा अब दूरोजा अमारिक नजरों से चोटे मालिक अगर आपको इतरास नहीं अगर सवाल पूछे बगर खाना आजम नहीं होता तो पूछो वहापके साथ वह जो लड़की वह जो क्या वह जो लड़की ती वहाँ उसका नाम वह जो नहीं उसका नाम है पटाखी जब दूप रेमिया में सामने बैठे हो तो खयालों की करंट इस दिमाग से उस दिमाग में उस दिमाग से इस दिमाग में उसके बाद उनके दिमाग गरम हो जाते हैं उसके बाद उनके दिमागों की गर्मी उन्हें एक जुसरे की गरीब खीशती है उसके बाद उसके बाद तो बाद यहां तक आप पूंची जड़ते चर्टे अब कौन सी सीड़ी पर हैं आप कौन सी सीड़ी पर आप कोई सीड़ी नहीं आप तो चोटी पर पहुंच गयें वो चोटी पर पॉंच गये और तुम क्या करते रहें क्या करता रहा मैं क्या कर सकता हूं बड़े मालिक मैं नीचे खड़ा नोट करता रहा कि आप कौन सी सीड़ी पर चड़ते हैं आइसी तोपी तोपी जी उस लड़की ने छोटे वालिक पर टोपी डाल दी जब वो टोपी डाल रहे थी तो तुम क्या कर रहे थे क्या कर रहा था जी मैंने भी एक टोपी लेके अपने सर पर डाली इसका मतलब है अब यह मामला तुमसे नहीं समझेगा तुमारे च्छोटे मालिक हैं वहाँ पर जी नहीं है जी रुक है एक मिनिट एक मीनिट बड़े मालिका फोन है अप ठीक है ने टैट हम तो ठीक हैं तुम अभी तक ठीक नहीं हुए आप क्या कह रहे डैड बगो मत हम सब जानते हैं तुम मां क्या क्या हरकते कर रहे हो कौन है वो लड़की लड़की कौन सी लड़की डैड वही पटाखी फट पट चुप क्यों हो बोलते क्यों नहीं वे शर्म हस कर रहे हो डैड बात ही हसने की है आप खुदी सोचिए क्या किसी लड़की का नाम पटपट हो सकता है आपके पीए श्री सेवक राम का दावा था कि वह आपको मेरे बारे में कुछ भी बोलें आप उनकी बात का यकीन कर लेंगे लेकिन मैंने का मेरे पिताजी कान के कच्चे नहीं है तो हमारी हजार हजार रुपे की शर्त लग अब आपने उनकी बात का इजबार कर लिया तो मेरे हजार रुपे गए तुम सच कह रहे हो हाँ डैड मैं बिल्कुल सच कह रहा हूं अगर आपको यकीन नहीं आता तो अपने पीए श्री सेवक राम से पूछ कर देख लीजिए पूंदोस बत्तमीज को जी बड़े मालिक हमें सीधी तरह बताओ कि जो कुछ तुमने हमसे कहा वह एक मंद घरंद काहनी थी थी ना जी बड़े मालिक रहा तुम्हारी ज़वान लड़ खड़ा क्यों रही है देखो से वक राम हमें सस्च बताओ वरना वरना क्या तुम्हा तुम्हारी इतनी हिम्मत तुम अपनी अवकाद भूल गए हैं आएंदा कभी ऐसी हरकत की तो हम तुम्हारी जुबान खिच लेंगे उल्लू अब फोन रख दीजे से वक राम जी छोटे मालिक आपने बेवजा मुझे गालियों का निशाना बनवाया गालियां अगर आपको नहीं पढ़ती तो मुझे पढ़ती लगया हातों ए छोटी सी नसे दे दू दो बड़े आदमियों की लड़ाई में कोई छोटा आदमी झालियोंKe ओ मेरी छमक छलो दो दिन की है जिंदगानी तु प्यार मुझे कर ऐसे मैं लिख दू पेम कहानी ओ मेरे राम लुखाया क्या लिखने पेम कहानी मौखा है मौझ मनाला कभ किसके रही जवानी ओ मेरी छमक छलो ओ मेरे राम लुखाया लिखने का शौप मुझे है लिखता हूँ दिल की बातें लिखने का शौप मुझे है लिखता हूँ दिल की बातें थोड़ी सी दिन की बातें थोड़ी रातों की बातें दिन के क्या तोर तरीके रापों के नियत क्या है कुम तो क्या जानो इस पर मासम के जाहत क्या है दिल जो कहता है उसको आखों से मैं कहता हूँ दिल की हालत को समझो रुट है कितनी मरदानी ओ मेरे रामन भाया, ओ मेरे रामन भाया क्या लिखने पे मतानी, वापा है मौज मनालो कभी किस पे रही जवानी, ओ मेरे छमक छलो ओ मेरे रामन भाया सुन सुन के बोल भोले, मेरा दिल बैठा जाए सुन सुन के बोल भोले, मेरा दिल बैठा जाए प्यासी अरमानों वाला, सावन ये बीता जाए मुझको कुछ होश नहीं था, सच मुझ में बे असर था नजरों में तुम ही तुम थे, मौसम से बे अबर था अब तो कुछ खैर कबर लो, सुनो घन भार या नारी मत पे आके भटी, मेरे योवन की डारी करते हो क्यों ना दानी, सोचो बाते मरतानी मौपा है मौझ मना लो, कभी किस की रही जवानी ओ मेरी छमक चलो, ओ मेरी छमक चलो दो दिन की है जिंदगानी, तु प्यार मुझे कर ऐसे मैं लिख दू प्रेम कहानी ओ मेरे रामल भाया, ओ मेरे रामल भाया क्या लिखने प्रेम कहानी, मापा है मौझ मना लो, कभी किस की रही जवानी ओ मेरी छमक चलो, ओ मेरे रामल भाया अगर आपको मुझे बहुता नहीं तो आपनी आखों से खुद देख लीजे और अगर मैं जूटा साभी दूआ तो आप मेरा गला नहीं, आप मेरा सर फोड़ सकते हैं और राइट हम कला रहे हैं कला रहे हैं कला रहे हैं यह राद दोस्ट बेनी तावनज़ अर जट्टू तावनज़ पंज़ रूपए जब फंज़ रूपए और सट्टू यड़ भटे तावनज़ यदः फटे तावनज़ यही है वो नड़की अंबड़ों कुछ घरब्ण है जनाब यह कमरे में रात को यह लाया हाँ चनाब यह लाया हॉ हां और तालै विव για 50 फैल फैलेय त हुलै मिल दिनाप पаств़ चांस थो तुम्ट को आद तुमको कर दो यह दिखाने के लिए कश्मिर कुछ गरबढ़ है रहा हम पहले भी तुम्हारी बहुत शिकायते सुन चुके हैं अब यह देखने के बाद तुम्हारी शकल देखना नहीं चाहते हैं अब दो दो आपको बनाया और आज डैडी को चक्क माते जी उनको हमारे बारे में कुछ भी नहीं मालूब अरे उन्हें उस वकत पता चलेगा जब शादी के काट छप जाएंगे इसनी जल्दी भी क्या है बर्खुरदार तुम अपने आपको बहुत चालाग समझते हैं लेकिन हम भी तुम्हारे बाप हैं तुम्हारी सब चाले समझते हैं उस दिन जब तुमने सेवक राम को टेलीफून पर फुसाया था हमारा माता उसी वक ठंका था और आज जब तुमने होजबोट में अपना कामया ब्रामा किया वह भी हम समझ गये इसलिए हमने बंबई जाने का भाना किया ताके हम देख सके के हमारा लाड़ना क्या कर रहा है लेड़ी बात है कि वह शड़ाप अब हम तुमें एक मिनिट भी आ रहने नहीं जेंगे आओ हमार साथ और सरा रहा हृँ लो युए हमले से लो तुझे शरम नहीं मुझे अकेली छोड़की चलाया कौन अब मेरी आवाज भी नहीं पहचान रहा मैं मनू बोल रही मनू बोलो बोलो मैं तेरे लिए कश्मीर गई और उस बुद्धे ने का चलो फट से मूग घुमा के चला गया एक बार पलट की भी नहीं देखा मेरी तरफ अरब तूटे मुझे यह बिनी पूछा मैं कश्मीर से कब आई हम पधा तुझे क्या आज सुबह आई हूं मैं तुसे बात नहीं करेंगी तुना था मेरी बात हुँ हुआ है यह और से बात क्यूंहे निकल रही है क्या बात है दर क्यों रहा है वो बुड़ा अभी तेक तेरे आसपास है क्या तुम यह बुड़े खुसर ना खुद प्यार करते हैं ना हमें प्यार करने देते हैं सुन तो पाक में उसे मिल आज में तेरी ऐसी खबर लोंगी के तु याद रखेगा सुन रहा है ना क्या लगा रखा है क्या अभी तक तेरा old man तेरे सर पर कबूतर की तरह बैठा है अभाड तुमाट के मेरा इंदर्जार कर तुम सब्सक्ते हैं उख टो की पर उन सब्सक्राइब हुआ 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 है तो अपने बुडे खुजर से इतना घबराता है तो मुस्से शादी क्या करेगा बोलना डालेंग हुआ है हुआ है हुआ है फोड़ा खुश्ट कभूतर ओल मैं पिताजी शाइप हम तुम्हारे पीता कब से हो गए आपका बेटा मुझे चाहता है आप उसके पिता है समझ गए ना बातों में काफी तेज हो थेंक यू हमारे बेटे और तुम्हारा मामला कब से चल रहा है त्री यह तीन साल से तीन साल या बात कहां तक बढ़ शकी है अप्टु मैरेच शादी तक शादी या हमारा बेटा तुम से शादी करेगा और किससे करेगा हम दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं जूट तुम रवी से प्यार नहीं करते हैं बलकि उसके दॉलत से प्यार करती है लॉलसंस मेरे पास भी बहुत दॉलत है लेकिन में रवी से इसलिए प्यार करती हूं जिननुम्य कोई शक है? अगर उशके पास दिन न वर न रिमाँ होते, तो अपने बाप की पीठे चोरों की तरह मैं और चिप चिप की हरकते न करता जो आदमी अपने बाप को दोखाा दे सकता है हो एक न्य एक दिन तुम्हें धोखा क्यों नहीदे सकता कभी नहीं हो सकता है यह नहीं हो सकता है मगर तुम हमारी बहु कभी नहीं बन सकती है उचमें क्या कमी है कि लाच जो लड़की कश्मीर के हाउसबोट में भागों में होटलों में जिस लड़ाती फिरे कभी नहीं आप जैसे बुजर्ग जब हर जगा कवाब में हड़ी बनने की कोशिश करें तो हम नौजवान क्या कर सकते हैं अगर कहीं न कहीं तो मिलेंगे तुम्हारा मतलब तुम लोग हमसे चोरी छुपे शादी भी कर सकते हो आप नहीं मानेंगे तो यहीं करना पड़ेगा देखते हैं हमारा बेटा कैसे हमारी मर्जी के खिलाओ तुमसे शादी करता है आप क्या समझते ही वो दूद्पीता बच्चा है जो आपके हर इशारे पे अगया मेरी शर्ट और पंपेंली अप ऐसे लग रहें जैसे जम्स बॉड जीरो-जीरो-जीरो-विधी मेहुदा मजाग पसंद नहीं यहार मजाग नहीं तो और क्या देडी जाए आसे हाहरें आप पार्क से पार्क हम और इस ड्रेस में किसी मिलने कैसे खिया पार किसी से मिलने उस से मिले खाद की और उसने हमें जोने कि यह चैलेज़ters ऑन्या किस डिव कि एक लडोटे विए किसी लड़की की इतनी हिम्मद के आपको चलेज़ दे हैं है अब यह हमारी इज़त का सबाब इसने चैलेंज दिया कि वहारी मरेशी खिलाब तुमसे शादी करके दिए और हमने भी चैलेंज दिया चे हमारा बेटा हमारी मर्दी के खिलाब कभी शादी नहीं करेगा ठीक यह आपने आपका चैलेंज मेरा चैलेंज बाइदेवे कौन है लड़की एक बत्तमीज और जिती लड़की एक बात तुम हमें साफ साफ बता क्या तुम हमारी इजाजत के बिना शादी करोगे क्या बात कर रहे हैं डेडी सवाल ही नहीं पैदा होता कभी नहीं कर सकता त अबनाक कहां करें लूकल का डेडाये महें आपका कहां करके दिखांगा थेंक यू तन वो लड़की जहां कहीं भी है क्या हमें से फॉरंड फिर के सिकान लेकिन वो लड़की है कौन क्या है और कौन कश्मीर मरी पठाक़ कि युण क्या हुआ मैं उस लड़की से प्यार करता हूं डड़ी ऐसा प्यार ऐसा प्यार पानी का बुलबुला है जो सदा नहीं रहता इसलिए हम चाहते हैं बेटा किसी अच्छे घराने में से अच्छी सी लड़की चुने और तुम्हारी शादी करते हैं तैडी वह बहुत अच्छी लड़की और अच्छे घराने से भी है बगव मत तुम उस लड़की को भूलना चाहते हो यह नहीं अगर तुम उस लड़की को नहीं छोड़ सकते, तो तुम्हें हमें छोड़ना होगा, हमें छोड़ने का मतलब यह नहीं, कि तुम्हें इस घर को छोड़ कर जाना पड़ेगा, हम इस दुनिया से हमेशा हमेशा के लिए चले जाए, डैडी, जज कर दो, चले से हमेशा हमें जाए, त जाल भूश्ज कर दो एलूज में जाला हमें, हमेशा कर दो नहीं ठेया हमें, मैं दिल्रे, कि या सुच रहे थे अब भी जो अपने बीटे से कहा है चीक कहा अब क्या साथ मुझे वैसे ही करने वाले हैं मगर आप नहीं तुम नहीं से प्यार किया था फिर उनके प्यार पितराज क्यों बोली ना है एतराज नहीं शांती हम उन दोनों का इम्तिहान लेवे थे हम यह देखना चाहते थे वह एक दूसरी की खातिर दुनिया का कहां तक मुकाबला कर सकते हैं हमें अच्छी तरह याद है हमारी खातिर तुमने कितनी बड़ी कुर्वानी दी थी माबाब के घर का सुखा उनकी दौलत सब कुछ ठुकरा कर हमारे साथ चली आई अच्छी जिवारा जाते हैं आदे तक हो जाती है एक आपने माबाप की दौलत का मौताज बनना नहीं चाहता हुँ खुछ कर कर अच्छा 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 आपने बताया नहीं जी उसमें हमारे टेलीफूर के नंबर का कमपास्ट जी उसमें से मेरे सूट के रंग के ड्रेस वन्ठा एक खूशुरण नौजवान उतरेगा जी विल्कुर समझ गया सब हमारे टेलीफून के रंग का कमपाटमेंट और आपके सूट के रंग का नंबर सब समझ यह जी यहां तो जी यह तेलीफून का नंबर क्या है 35157 अब पा बीचानव सब्सक्राइब इसना वे आपकी तालाश नौकरी की तलाश पर शहर नहुंदे ना कि तुमसे पैचानते हो कि पहला कर फुसलाआतर तुम उस पर जाहर करना कि तुमसे नौकरी दिर्वा सकते हो मैं ने अध्या व्लाइड भुलाम बन जाएगा ने फिर तुम उ प्रेल जाने के लिए नहीं सुना है एक बात शाने लोडम करूप उसी ये नहीं मालूं होना चाहिए कि लिए लिए जानीडारुमाकां का बटा बेटा है अरे वो चंदरकान तागिया कौन चंदरकान फिर भूल गई अरे वो जमीदार का बेटा तो मैं सार जवाब दे दूँगा माइन दे सकता और तुम जैसे उस पर तर्स खाकर कहना बैचारे को दे दीजिए ना कैसे गोगी बैचारे को दे दीजिए ना करेक्ट चांती बेटे जांती जी जी तुम यहीं रहना यहां से तुम लड़के को चीटार देख सकते जब मैं तुम चाह लाने की बोड़ू ना तुम जाए खुद लेकर आना जरा मुश्करा करें कैसे तुम यह है वो नौजवान जिसका मैंने जिक्र किया था अबस्ते पि सी, वह देख सकते हुआँ में महीत था तुम जाती यह आपने पहरा है इसमों मैं मिलिका मन्टी आपक्रव तुम देख अगए कि मैं प्रवर्सक्र करARY sólo जी आप मेरे प्रवेद्ब्य कुद्न है अभिसे सकता हुआ चाते मैं अई बहूं है कले अपक् करम आप चाहें तो आप चाहें तो सब कुछ कर सकते हैं अरे भाई ना कुछ नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं कर सकता आप एक मौका देकर तो देखी आपका भी बहुत बहुत शुक्ति प्रारी जी कर इस नौजवान को मारे आफस में ले आना वाई देदी अब देदी यह देदी यह कहने क्या दूरूरत है नौकरी देनी देदी बहुत खतम बीवी बहुत नरम दिल जब भी कोछ सवाली दर्वादे पर आता है तो बस मेरे पिछे पड़ जाती है दी जी न आ दी जी ना आ चाहि लेकर आजाओ शांदी क्यों मैं लेकर आती हूं तुम्हाही तुम्हां तुम्हाई ठीक नहीं है चांदी वेटे चाह ले आओ लेए आपको मेरा नाम कैसे मनुगा बुराइगे बताया था ना पताया भूल गए जी बहुत अच्छी कैसे नहीं होगी अब मुझे इजादत भी ऑच्छी थेंक्यू थेंक्यू अच्छी कैसा लगा लगा बेचारे को दे दीजिए ना इस अब कि तुम बता तुम कैसा लगा है कि अबस्त लब स्टोडिका सी नवर बन तो ठीक हो अब सीनमर्टू थेक्ट अप सी नबर तू थेक्यू थेंक यू थेंक यू वेरी मच थैक्शी कोई जूरूरत दें तूम जसे होनहार नौजवान की बत करना तूमारा फरस से ताखे मैं इसमेलो वो तुमेशार काम सुना तरो कि अधे कहा हूं जी एक लिए जगा दूटा जगा मिलना बहुत मुश्किल है बहुत मुश्किल है चलो हम तुम्हारी मुश्किल भी असान किये देते हैं हमारे बंगले के साथ एक आउठाउस तुम उसमें रह सकते हैं कि थैंक यू कि आज रात का खाना आप हमारे साथ खाएंगे क्यों कोई खास बाती है कि आप हमारे साथ खाना खाएंगे तंदूरी चिकन, चिकन पलोव चिकन करी बरी गुट करद लेखा एक पहली बार हमारे खाना खाने आरा उसको ऐसा मेसस होना चाहिए कि उसका अपना घ्र है जो बीच-बीच में उससे पूछती रहना ये खाऊ ना ये खाऊ ना ये खाऊ ना क्या चंदर खंध कه बर बाद कर लेगा मेरा तो जिन्दगी में एक उसूल है यहाँ आप अपने असूल के बारे में कुछ कह रहे थे हां मेरा जिन्दगी में एक उसूल है घषिए मेरा मतलब है कि कुछ लोगों से है एक उसूल कर अपन सbersब्व आपना द की मुर्शों अंतre गों। तुम्हें मिल कर नहीं अपन और श्राइं को के आप शाथ जली जनम को ईनों का रिष्ता जरू church अरे शिरफ पिछले जनम में क्यों इस जनम में क्यों नहीं अब तो जनम जनम करिश्टा है जो परवती यह खाओ ना अब तो मेरा सिर्मत खाओ अब आज फुम भी को ना आपके पिदाजी सच में डेवता है आज कि छोटी से छोटी नोगरी के लिए इनसान को कितने ठक्य कहाने पड़ते हैं आपके पिता जी ने न सिर्फ मुझे इतने इची नोकरी थी बलके बिना मांगे रहने की जगा भी थी बहला आजकल ऐसे देवतासमान इंसान कहा मिलते हैं तो आप भी बिल्कुल मेरी तरह हैं मतलब मतलब बुद्धु ило थे अनल मेरे पिता जी कभी किसी इतना नहीं करते जितना आपके लिए किया है वह भी इतने प्रिश करने कि कुशिश करें मेरी पिता जी आपके बारे में सब और विच चाहते हैं कि हम दलू की तने मैं किसी उमाकान को नहीं जाना एक पिसली मोम्हाय में आप सच कह रहे हैं मैं इप्ष्क की मुझ्ही ह की है का प्रावा हिसे और यहा ही जैसे जाता इसे जाता तर्लीजा Khan मुझे मुलाकात हुए उन्होंने का वो मुझे नोकरी दिलवा देंगे बस मैं यहां आ गया मुझे अभी जाकर आपके पिताजी से सब कुछ से सच बता देना चाहिए नहीं क्यों क्यों वो वो अपको निकाल देंगे मुझे उसकी कोई परवा नहीं मुझे परवा है में घारे में घारे में घारे मत परदेश जारे आज तू प्रेम का संदेश बरसारे में घारे में घारे मत परदेश जारे आज तू प्रेम का संदेश बरसारे में घारे में घारे मत परदेश जारे आज तू प्रेम का संदेश बरसारे में घारे में घारे में घारे में घारे पहा से तु आया, पहा जाएगा तु तु दिल की अगन से पिखर जाएगा धुआ बन गई है खयालों की महफिल मेरे प्यार की जाने कहां होगी मन्जिल में घारे में घारे में घारे में घारे मेरे बंकी तु दवारे आज तु प्रेम का संदेस बर्सारे में घारे में घारे में घारे कर दो कर दो कर दो बरसने लगी है भूंदे तरसने लगा है मन जरा कोई बिजली चंगी नरसने लगा है मन और न डरा तू मुझे को ओ काले काले घन मेरे तन को चू रही है प्रीत की पहली पवन में घारे में घारे में घारे मेरे सुन ले तू सडारे आज तू प्रेम का संडेश बन सारे में घारे में घारे में घारे में घारे मन का मयूरा आज मगन हो रहा है मुझे आज ये क्या सजन हो रहा है उमंगों का सागर उमडने लगा है बाबुल का आंगन पिछडने लगा है न जाने कहां से हवा आ रही है उडा के ये हमको लिये जा रही है ये रुत भीगी भीगोनी लगी है के मीठे से नश्टर चुबोनी लगी है चलो और दुनिया बसाएंगे हम तुम ये जन्मों का नाता निभाएंगे हम तुम ओ मिघारे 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 देख तु हमको दुआ रहे आज तु प्रेम का संदेश बर्सा रहे ओ मिघारे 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 आए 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 एंकल आओ जुबल मेटे आओ सबीक्राइब। मैं पूछता हूं क्या नवारा तेरा चंद्र कान है जंदर कान जंवीदार उमा कान कर बेटा है न तू जंदर कान कैसे हो सकता यह तो बेसित अच्छा हुआ कि वे बति जगल ऑक गया और तुछालाकी से मेरी बेडिकिश्या ने चादी कर ले कबलेगा मैंने किसी को कोई दोगा निए जी साब आप इन्हें तो कहा था कि आपके टेलीफून के नमर्टे यो चंजरकाद नहीं है जिसका मैं इंधार कर रहा था वो चंजरकाद ये इसकी जगा ये दोगा देकर आ गया जो पुला कर लाओ हुआ है तक प्रफदास में अपनी मर्धी यन हुआ है यहां लाया है यह नौकरी दिग उजने रहने को जगा मिली और यहाप इक चालते हैं कि हम दोने इक दूसरे को चाहने लागे है गलती सराथ़ आपके है आप अपनी गलती की सजा मुझे नहीं दे सकते हैं लेकर कि बना तुम कlara बताःते हैं ? वार में तुमें फ़स्ट सेधा है ? इनोने मुझे सब कुछ बता दिया था तुमें मtechn होती है ? इन्वी जानमुची कि में ब बेख़ाए नहीं ? स्वर आळिनी चाही है.. जुरूर रिससे तूम्हाधा हो गा ? नहीं पीटाजी तुक्राइब मुगा देख रहे हो तुम अभीता खड़े हो पार्वती चाह लेकर आए जन्दर कांजी के लिए अच्छा कांजी कैसे हैं वो तो बिल्कु ठीक है वो उन्हों कökर रहे हो हां बूकर दोन रहे हो तुम कांजी जुन रहा है तुम चाहें लेकर आई हो चांतिका उन्होंने कहा है वो नहीं आ सकती रोमेट पेटी रोमेट तुम चाहें लेकर करके नहीं आई इस काम के लिए घर में नौकर है अरे वहां जमीदार उमाकान के बेटा है कोई भी हो मुझे क्या तुम्हारा होने वाला पती है उसी ना पूर्ण को लाए थे और उसी अपने ही कहा था वह मेरी भूत अब तुम्हारी इचाहदी इस लगे के साथ को कला आप कहेंगे यह नही सकता है और अधिन नगे गंटकर यह को छादी करूंगी तुनीं करूंगी की वह सकता है क्यों हो और नो रैने वाली और तो संद्रिया का यही रिवाज है इस सरफ तार गरी पिसाद 132 और घर ता यह लिटेए मैंने साइन कर दिया है और आप इसमें लिट लिटेए आपकी जायदाद और दौलत में से मुझे पैसा नहीं चाहिए शांती यह क्या करें हूं मां अभी इनहोंने कहा न अमीर आमीर से और खरीब गरिब से शादी करता है अब मैं गरीब हो गई हूं और उसरे से शादी कर सकती हूं सुनये आपके पाद किराय के लिए जगा खाली है है और एक भुशने कमरा है कि चीट अपि अमारे आपको नाम चंद्रकांद यह है मेरी बीवी शान की नवस्ते आप काम क्या करते हैं जी पहले रहने का हो जाए तो फिर काम की तलाश करूगा अरे बास आप लोक प्पले काम जुनते हैं उसके बाद मकांग और फिर शारी करते हैं आप तो उल्डी गाड़ी चला रहे हैं हमा आप किसी को नहीं जानते हैं आप मुझे जानती है अर्षब मान ना मान मैं तेरा महमान माप कि जिए किरायदा रहते नहीं रखा जाता है बहन जी आप हमारी सेहता किजी हम लोगों ने अपनी मरसी से शादी किये इसलिए हमारे मापाप खुश लेह हम शाहर चोड़ कर मैं आपको यकिन दिलतूं के हम आपका किराय महिने के महिने बरावर चुका दिये करें आप थोड़ी से सिफारिश करते हैं आप बोलेंगे तो जरूर मान जाएंगे आपको यह मालुम है कि जो काम कहीं से ना बने वों डिपार्टमेंट के जरीए करवाया जाता है चलिए सावम मान गये क्या है पानी जी चलेगा करते हैं एक मिनिट यह क्या शादी के बाद आज हमारी पहली राग फूर चलेगा क्या है क्या है क्या है आज का इंडू के अतरा एक सिफार्ज वला उमीद्वार थाओ नोग्यूर से देडिकर अब काम दीजी माइकल इंजिनिंग वोक्स में जगा खाली है वाट राई दीजी क्या बात है जी बहुत देर करती है कर दो क्यों करते है आई खाना खाली है आई नगा क्यों करते है वाट शवार राई है वाट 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 कर दो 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 नहीं रोशनी है, तेरा साथ है तो कुछ भी नहीं है तो, कोई गम नहीं है हर तुमे बसी बन गई चांदनी है, तेरा साथ है तो कुछ भी नहीं है कभी नो कभी तो मिले जा किनारा बही जा रही ये समय की नदी है किसे पार करने की खाशा जगी है तेरा साथ है तो मुझे क्या करी है अंधेरा से भी निल रही रोशनी है तेरा साथ है तो हर एक मुश के अंधेर लग रही है हर एक मुश के सर लग रही है मुझे जो पड़ी भी महर लग रही है तिन आपों में माना नमी ही नमी है मगर इस नमी पर ही दुनिया थमी है तेरा साथ है तो मुझे क्या करी है अंधेरा से मिल रही रोशनी है तेरा साथ है तो तो आप आप अब आप अब आप अब यह दागा बाने यह दागा गैसा बाने तो बताती आप अब आज मैंने देवी माख वरत रखा है तुम दिन वर कुछ नहीं करो नहीं रात को वरत खुलूंगी तारा देखने के बारी लेकिन तारा मैं तब देखूंगी जब मेरा चांदा कर मुझे कहगा के नौक्री मिल गी लेकिन अगर मुझे अउसर के नौक्री नहीं मैने बेटेटो तो फिर मेरा वरत मैंने देवी माख से कहती आए वो जब तक आपको नौक्री नहीं दिलाए है मैं वरत नहीं कुलूंगी पानी के बूंग तक मही पूंगी पानी बूम तक मही पूलगी I am sorry Mr. Chandrakhan एक उमीबर बहुत बड़ी से फर्ष लेकर आया था, नौक्री उसे दे दी गए मैंने देवी मा से कहती आए, वो जब तक आपको नौक्री नहीं दिलाएगी मैं वरत नहीं कुलूंगी, पानी के एक बुम तक नहीं दिलूंगी माता महालक्षमी, तेरी सदा ही जाए, मुझे पुरा विश्वार से, आज उन्हें नौक्री जरूर मिल जाएगी आप आगे? आईये साब, आप भी धागा को लीजिए नौक्री मिल गई न? हाँ, मिल गई सुना बैन जी, इंजिनियर की नौक्री मिल गई जै माता की, देवी मा ने मेरी प्रात्ना तुन ली, तुम धल्य होते ली मा, तुम्हारे आशिरवात से, आज मेरे पती को नौक्री मिली है जै माता की, इस खुशी में बैन जी, कोई दावत होनी चाहिए अगले महिने तन खाने पर मैं आपकी शांदार दावत करूगी, आपका सारा किराई भी चुकात होगी, आपने हमारे इतनी सहता की है जै बता की अरे शांती शामा तो एकन सिंपल होगी तो यहां कैसे मैं आज कल यहीं रहती हूं मेरी शादी भी हो चुकी है शादी होगी, हमें बताया तब नहीं बाती कुछ ऐसे थी तुम्हारे पती क्या काम करते है वह यहां बहुत बड़ी फैक्टरी में इंजीनियर है इंजीनियर वह वह अच्छा हुआ तो मुझे मिल गई कल मेरी बहन की शादी है यह लेकार अपने पती को भी लाना कल मेरी फैक्टरी के मालक की बेटी की बशादी है अगर मैं वहने गया तो बुरा मानेंगे क्या करें क्या करें जब दो शादिया एक वक्त पर आजाए तो एक में पत्नी चली जाए और दुस्रे में पत्नी नमस्कार आये आये इस तरफ यहां बैटिया न आये अरे शांती तु अकेली अपने हस्बन को नहीं लाई उन्हीं अपनी मालीक बेटि की शादी पर जाना था इसलेज में आप्र ही आया मैं तुम्हे अपनी शांती के बार में बोल रही थी 들어 यही है शांती इसके हस्बन बहुत वड़ी इंजीनियर है आऊ में तबемसे बहुत कूआ कि वह Oke कि यह वह तो उसे क्यों देख रही है वो हमारा ड्राइवर है क्या तो उसे जानती है जानती कैसे नहीं अच्छी तरह जानती है कि ये ड्राइवर साहब इसके पती देव तुने तो कहा था कि वो किती फैक्टी में इंजीनियर है इंजीनियर क्या ये तो इस शादमी को भगवान समझती है इसकी खातिर महबाप का प्यार थन दॉनर सब को छोड़ दिया इस ते अब असलियर सामने आई है ये सब के सामने कैसे कह सकती है कि एक ड्राइवर की बीवी है जूट तो जे बोलना ही पड़ेगा ये सरी मुझे माफ कर दो शाक्ति मुझसे बहुत बड़ी भूलोगे मैं कभी सपने में भी नहीं सोचलता कि मैं तुम्हें कभी दुख बन जाओंगा पत्नी को दूख नहीं होता चाहे उसका पती स्वरकों पर बोजह होता है पत्थर को दे पत्नी के लिए मौत है मैं शांती मैं तुमसे जूट बोलना नहीं चाहता था लेकिन उस रोज तुमने देवी मा का वुरत रखा था तुमने कहा था जब तक मुझे नोकरी नहीं मिल जाती तुम अपना वुरत नहीं खूलगी मैं तुमसे कैसे कह देता कि मुझे नोकरी नहीं मिली इसलिए मुझे चूट बुलना पड़ा उसके बाद मुझे ड्राइवर की नोकरी मिल गई और कोई चाहरा नहीं था लेकिन लेकिन यह बाद मैंने तुमसे चुपाई रखे क्यों आपने सोचा अगर मुझे पड़ता चलेगा कि आप ड्राइवर का काम कर रहे तो मैं आपको चूर दोंगी नहीं शांती यह बात नहीं तुम कितनी खुश थी कि तुम्हारे पती को इंजिनेर की नोकरी मिली है नहीं खुशे हैं कि पार शरी विए तुम्हारे की खुशने की बेटी मैं कैसे लोगों से कहता के तुम है मामुली ड्राइवर की बीवी हूं कि तो अक ड्राइवर इंसान नहीं उसकी बीवी बीवी नहीं मुझे एक ड्राइवर की बीवी होने में कोई शरम नहीं मैंने अपके नौकरे से प्यार नहीं किया आप से प्यार किया है स्रिप आप से मैं जानता हूं शांती तुमने मेरे लिए कितनी बड़ी पुर्बानी दी उट हम अ्हुथ है और मैंने क्यादिया है तुम्हें साइथ तम मकमल के घुटो पर सौफी मिद्वटे किया ह Enix आओर मैं तुम्हें मामली खटिया टक लाग्मादेस करें कर तुम रेशमी साड individually या और मैं तुम्हारे लिये dicht मामली सुती साड़ी तक लाकर मृश्ट मुज़ता है उ homala Sh stuff और मेने मैंने तुम्हे हूपि मिलाकर चांग तुम्हारे माबाप ने कि इस औरम की शिंदगी अगर तुम्हारे पतीन तुम में क्या मैं जब यह सोचता हूँ शांती तो अपने आपको कितना कोशता हूँ कितना कोशता हूँ जो मर्द अपनी पीवी को अच्छी जिंदगी ना दे सके उसे शादी करने का क्या हक है ऐसे आदमी को तो मर जाना चाहिए मुझे ऐसे शब्सक्री का लिए शांती जिस दौलत के जोर पर तुम्हारे पिता ने तुम्हारा सब के सामने अपमान किया मैं वो दौलत कमा कर दिखाऊंगा तुम्हें उसी दौलत के जोर पर दुनिया से बदला लूँगा सुनिय जढ द astrologyासी प्राई एड़जँ कि के लिए झागारी तूलत के लिए झागागा छूलत के लिए तुम्हें क्या वा शांती यह देखिए ओके चलेगे तुल्विद्विद्व कबराओ मत पहें मैं आद्वी आत्मी को समझता हूँ वो जरूर लोटेगे और काम्याब लोटेगे ने शांती रोमत तेवी मा करपा करेंगी शांती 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 मुझे पूरा विश्वास है वो जल्द ही वापस आजाएंगे अब रोज एही कहकर मेरे हांसु पुछती है उने कहे हुए कही दिन हो गया इस तरह हिमत नहीं हारती है वह सकता है नौक्री के लिए दूसर शहर गया हूं वह जरूर लोट आएंगे पुछ अश्टी अश्टी चलो खाना खालो चलो श्टी चलो कर दो कहां थे आप कहां चले गए थे खर में बीवी रोड़ो के हलकान हो रही है और मैं शहर भर में आपको धून धून कर परिशान हो गया बात यह है कि वो चांदी पुछ पुछ जी कहां सिलाए कर चोडने के बाद मैं इदर उदर बहुत बढ़का आखिर थका आरा एक जगा बैठ गया ऐसी मेरी नजर एक सामने बोर्ड पर पड़ी ये जमीन से रामचंद की मल्कियत है से रामचंद के बगएर जो व्यक्ति इसे बेचेगा या खरीदेगा उसके खलाफ कानूनी करवाय की जाएगी मैंने देखा कुछ लोग एक दूसरा बोर्ड लेकर आ रहे हैं उन्होंने पहला बोर्ड निकाल कर फेक दिया और उसकी जगे दूसरा बोर्ड लगा दिया जिस पर लिखा हुआ था ये जमीन से लालचंद की मल्कियत है पुछने पर मालूम हुआ कि रामचंद और लालचंद दोनों भाईयों के जगड़े में जमीन नहीं बिकरे हाला की खरीदार बहुत मैं रामचंद से मिला उसने कहां उसे पांच लाग रुपे चाहिए फिर लालचंद से मिला वह भाई को कुछ देने को कथा यार नहीं था उसने कहा उसे 10 लाग रुपे चाहिए फिर मैं सेट रतनलाल से मिला जो इस जमीन को खरीदने की कई बार कोशिच कर चुका था मगर भाईयों के जगड़े की वज़े से बात नहीं बने वो 16 लाग तक देने को तयार था है एक जमीन उसे 8000 को दस लाग रुबाई और उनसे रुड़े चाह्जाओcan कर भघे करवा कर को कांगजारता प्टैए हैँ इसकी तरह reetरम चंद्रफिंग है और उसके बीख डियली उस सौद्धे में मुझे पूरे एक लाख रुप category के मुणाफ़ हुआ अब मैं इस एक लाग से दस लाग बनाऊंगा दस से बीज, वीज से तीज, दीज से पचास शांती, तुम्हें दौलत के इस धेर पर महरानी की तरह बिठाऊगा और ये दुनिया जिसने तुम्हारा मज़ाक उड़ाया है तुम्हारे कदमों पर जुकेगी, तुम्हें सलाम करेगी बड़े मालिक, बड़े मालिक छोटे मालिक बेहोश पड़े हुए, कितनी सारी नीन की गोलिया खा लिये नीन की गोलिया इस चंदकान रवी को होश आ गया है लेकिन अभी उसे आराम की जरूरत है उसे डांटियेगा मन, न उसे ऐसी बात कहिएगा, जिससे वो जूश में आ जाए या उसके दिल कठेस पहुचे, आप उसे मिल सकते हैं तेंक्यू डॉक्तर लुपेड हमने तुझ से क्या कह और तुमने क्या किया तुमने जरह सा भी सबर नहीं प्यार करना आसान है शादी करना भी आसान है लेकिन शादी करके निभाना बहुत मुश्किल है बेटा हम तो तुम्हारा इम्तियान ले रहे थे कि तुम्हारे प्यार में कितना दम है और तुम उस इंत्यान में पास हो गए हो सच टैटी हारव हम अभी लड़की के मावफ के बाद जाएंगे और शादी के तारिक पकी गए हैपी थेंक्यू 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 आप बंबई से कश्मीर तक और कश्मीर से बंबे तक इम्तिहान लेते रहें हां इतना लंबा इम्तिहान स्टूपेड जब देखो बोलता रहता है चलो यहांसे रवी को आराम करना है वह अच्छा हाँ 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 जीत दो पीटी तुम जीत गई है मुझे मालूम है रवी ने मुझे फोन किया था यू नौठी चल्डर्ण हम तुम्हारे पिटाजी से मिलने आये आये पापा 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 जल्दी आये आपसे कोई मिलने आया है पाप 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 यह तो कमाल होगे हमें तो पता ही नहीं था लक्षमी अरे लक्षमी देखो तो कौन आये है याने मनोरमा आपकी बेटी है आप कैसे जानते है अरे वे हम नहीं जानेंगे तो और कॉन जानेगा अभी बताते हैं नमस्ते आप आप लोगों को मिलकर आनंद आगे लक्षमी चाहे लेकर रूचन सुखी चाहे से काम नहीं चलेगा मुह मिठा करने के लिए कुछ मिठा लेकर आईए ऐसी भी क्या बात है हम भी तुसने है वो कहते हैं न दाने दाने पर नाम लिखा है इसलिए आज आपके घर की मिठाई हम खाएंगा और वो भी आपके हाथ से पहेली है मत बचवाईए साफ साफ बताईए हम अपने बेटे रविकांत के लिए आपकी बेटी का हाथ मांगने आए साफ भाई साफ हमारे लिए इससे बड़ी खुशी की बात और क्या हो सकती है लक्षमी तुम दुनों जरांदा जाना चंजरकान साथ मुझे ये रिष्टा पसंद नहीं ये क्या कह रहे हैं कोई वज़े आपकी घर में कोई और सुखी नहीं रह सकती है जगनाची मैं जी कह रहा हूं ठीक कहा मैं अपनी आखों से देख चुका हूं कि आपकी बीवी आपकी घर में कितनी सुख आप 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 Som कि अ500 आप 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 कुछ आप काम तो बाद में भी दिखा जा सकता है कि तुम्हारा मतलब है हमें इतनी भी अकल नहीं कि कौन सा काम किस वक्त करना चाहिए बीच में फुल मत किया गरुशान थी कि अधिश्य जगर्णा हर महीने आपको दो-तीन दिन की चुट्टी चाहिए जी कुछ घरेलू जरूरते हैं जिने देखना पड़ता है घरेलू जरूरते सिर्फ आप ही की नहीं हमारी भी हैं सभी की होती हैं लेकिन कुछ लोग अपने घर को खुद देखते हैं कि अधिश्य की बात है कि यह मां बनने वाली है मुझे तो पहले ही मालूम था देवी मारे शानती को सब कुछ दिया है बस इक संतान का धन नहीं था सब वो कमी भी पूरी हो गई आप हर महीनी चेक अप करवाना मत भूलिएगा अब मैं चलू आईए जाक्तर हलो मैं मिसिस चेंज कान बोल रही हूं कि आइए जाए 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 जोड़ सब ही जाए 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 जोग देख जूए जोग जाए जोए जोग लोग तो फाली आप खाना कालीजी उनिकी साथ खाना खाएंगे आप लोग खाना खालो जी अच्छा अच्छा खञ है devoir खाना को खाना खुड़िया को लोग खाना खाना में साहब में साहब आ गए है आगी साहब खाना खाने के लिए आ रहे है आ रहे है मालिक तो खाना खा चुके मिनिस्टर साहब के रहे डिनर बार्टी थी काचुके में निकाँ चुके सुनी मैं कमें आये आये मिश्री जगर्णा मुभारखो मुभारख किस बात पूछ रहें किस बात याजी साब बाप बनने वाले हैं वाट अमेरी बीवी कला आप किया गई ती उसी ने मुझे बताया है यह ली यार्स गोड न्यूस उसने मुझे बताया नहीं किता है मेरी आप हालो है हमने सुना करें हम बाप बनने वाले आपने मुझे बने कर दिया है अपने मुझे एक मुझे मुझे अपके आप्स में पून घा ता टॉब आप में नहीं था रात को आप आदी शोगे और सुबा ऑफिस चलें आजकल काम इतना ज्यादा है कि पस कुछ मत पूछा है आज हम बहुत खुश है बोलो तुम्हारे लिए क्या तुम्हारे लेकर आज हम बहुत खुश है जो कुछ तुम कहोगी वही लेकर आएंगे सुनी आज अब जल्दी घाष चले आए यह आज नहीं करता किया आज शाम को आज आज आंको आज इंपोर्टन आज बजा ठीक है जी कर दो कर दो कि मालक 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 की ने कहा था कि जाने से पहले उनसे मिलके जाएगा कि अरे शांति हमारे दिमार से तो अब तो कुछ नहीं है क्या वाद शांति कुछ नहीं जी कि अरे तो में तो तेज भुखा रहे हैं सिवक सिवक जी को फून करो हम बात करें हैं बात करें हैं क्यों जी मैंने सुना आप शहर से बाहर जा रहे हैं अगर हम महां नहीं तो बहुत बड़ा साथ से दिकल जाएं अगर नुक्सान जाएं अगर नी काहा है शाय देख दो दिन में डिलिवरी हो जाएं वह वांदर्फूल मानिक डॉक्टर से वर लाइन पें के लिए वह अलो चैंट्रकाथ या वर्ड मारें डॉक्टर हमारी मिससी को श्चीग नहीं है है तो अफिस सब फोना है मिनिस्टर साब पर पहुंच गाही है तो आंसकल तो तो अच्छाइब वह सही आप तो तो अश्टिभा निक्या तुम्हारा दिल्या ज़रूर नहीं है तुम यही दो मालकी देया रखाए अगे हम चलते हैं जिल्साइब चलो सारी और शारी रॉक्तर साहिबा मालिक आपसे बात नहीं कर सके किया के मिनिश्टर साप से कि इंपॉर्टर अपइंट्मेंट की जी मालकिन की तबीत भहत खराब है आप जाए आप जाए आप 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 नहीं नहीं डॉक्तर जब तब को नहीं आएंगे मैं आप प्रशन नहीं कर वांगी जाहें मेरी जान चली जाहें आप हलो प्रंकॉल आप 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 किसी वी तरह शांती को समझाइए उससे कहिए कि हमने कहा है कि वह अपरेशन करवा ले आज शाम का इंपॉर्टन मीटिंग है वह अटेंड करके हम कल सुबा की फ्लैट से आजए कि मीटिंग में आप नहीं जाएंगे तो दुनिया खत्म नहीं हो जाए मगर आपके मिस्स आपकी गैर हाजरे में ऑपरेशन करवाने के लिए तैयार नहीं आपके लिए त्रंकोल हेलो अभेक किया तो आपके लिए तैयार देन बीए हुआ ए मिल्म संधी स्वावन चैन्दर कांथ या श coalition गोवाइन के अगर हमने जो रच में अग्याना है lle कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि अधिन नर्सिंग है यह घर आगा बेडलू में साथ कर दो कर दो कर दो शांती कैसी ओ शांती ठीक हूं जी कर दो शांती इसकी शकल बिल्कुल हमारे जैसी है है ना कर दो कर दो हमने जल्दी आने की बहुत कोशिश की लेकिन आ नहीं सके क्या करें कि बिजनस को काम्याबी के साथ चलाना इतना मुश्किल हो गया है कि जब तक हर काम खुद न करो बात नहीं बनती है इसलिए ऑपरेशन के वागत हम नहीं पहुत सके क्या फरक परता है कोई रहे या न रहे दुनिया के काम तो रुक नहीं सकते यह क्या कह देश तुम चांती कहने के लिए रही गया जब इतनी सारी समझता है आदमी के सामने आ जाए तो उसी कोई पहले दिखेगा जो उसके लिए जादा जरूरी है आपने भी वही किया तुम्हारा मतलब है हम जान बुचकर नहीं आए यह मैं किसे कह सकती हूं जी आपका जादा धहन बिस्नेस में रुपिया कमाने में है तुम ठीक कह रही उसारती लेकिन यह रुपिया हम किसके लिए कमा रहे हैं यही तुम्हे आपसे पूछना चाहती हूं अपना घरवार अपनी बीबी अपने बच्चे को भूला कर किन रात आप रुपिया कमाने में लगे हैं किसके लिए किसके लिए शान्ती शायद तुम वो दिन भूल गई वो दिन मैं कैसे भूल सकती हूं उन्ही दिनों की याद पर तो मैं आज तक जी रही हूं उन दिनों हमारे पास खाने को नहीं था लेकिन हम एक दूसरी का गम और दूप बात करी खुश थे मुश्किल के कितने दूफान आए फिर भी हम हासा करते थे क्योंकि हम एक दूसरी के साथ थे एक छोटे से मामूली कमरे में फश पर एक दूसरी के पास बैठे एक दूसरी खुद देख देखकर कितना आनंद मिलता था लेकिन आज आज क्या है हम इस आलिशन महल में रहते हैं हमारा घर एक है कमरा एक है लेकिन आपसे बात करने कभी मुझे मौका नहीं मिलता कभी बात चीट होती है तो तो तलीफोन के जरी आपसे मिलना चाहूं तो किसके जरीए खबर बेचने पढ़ती है मैं पहली पार मा बनने वाली थी डॉक्टर ने कह दिया बीना परशन के वच्चा नहीं हो सकता फिर प्याप नहीं आये क्यों दॉलर की खाथे यह दॉलरत आप किसके लिए कमारे शांती तुम क्या सुचती हो हम जानमुच कर तुमसे दूर रहें क्या हम तुमसे प्यार नहीं करते हैं करती थी मगर अब तॉलरत से शांती शांती तुम तुम बार बार हम पर वही इल्जाम लगा रही है कि तुम्हारी खरीयत के बारे में हम एक एक मिनिट की खबर रखते थे कि तुम अब कैसी हो अब कैसी हो हमने अपने पीए अपने मैनेजर को हुकम दे रखा था कि दिन रात तुम्हारी देख बाल करें तुम्हारे शहर के बहतरी डॉक्टर थे सैकरू डॉक्टर हजारो मैनेजर लाखो देवी देट तभी उसकी उत्कृत क्यों नहों कर दो मगर हर पत्ति भच्चे को जनम समय अपने पती को अपने पास देखनाचाफिए जानती ही क्यों कि पत्तनी के लिए उघहरी व्यज्फ के अरणरखी ड़त नभी संबनों के घड़ी होती है जानती ईगंचे को चानम देते ही हुए वो अकर मर भी जाये, तो भी इस एक तसली होती है, कि आँके बंद करते समय, उसकी आखों के आखे, उसकी ही पती की मुरद्थी, और अगर वो मौत के मूँ से पचके निकल आए, तो आँके खोलती ही वो जब आपने पती को पास देखती है, तो उसकी सारी तकलीबे, खुश मुशी में बदल जाती है, और मैं, मैंने तुमू सोगा की भी खोल दिया, शांती, शांती, तुम खामखा अपने आपको दुखी मत कर, हमने आने की पूरी कोशिश की, लेकिन हालत ने हमें रोके रखा, हालत, हालत किसके हां तुमें, यह हालत तो आभी नहीं पैदर की है, तुम कहना चाती हो, हम आ सकते थे, और नहीं है, क्या हो जाता अगर अब दिली नहीं जाते तो, चप्तिया, ना सो जाता, तुम क्या समझती हो, दिली हम अपनी खुशी या आश्च करने गए थे, महां जाकर, हम कितना परिशान हुए, यह सिरफ हम ही जानती है, ना खाना ना रातों के नेन, तिन रात हमें पागलों की तरह लोगों के बीचे भागना पड़ा, अगर क्यों, आपको क्या ज़रोती है, परिशानी मोड लेने की, क्या आपके पास जो है, वो काफी नहीं, यह आप दरते हैं, जो आपके पास है, वो चला जाएगा, यह दॉलत, यह यह शान, यह मुझे सिर्फ आज नहीं मिली, मेरे पास पहली भी थी, वो सब कुछ, मैं आपकी खातित छोड़ कर आए थी, और अब आप, मुझे छोड़ कर, उड़ी चैसर के पीछे भाग रहे हैं, यह शान, यह दॉलत, यह आराम, यह सब कुछ मुझे नहीं चाहिए, अपने दिल के, किसी कोने में, मुझे थोड़ी सी चखा देती छे, बस, मुझे इतना ही चाहिए, इतना ही चाहिए जगनाच जी, अगर आप यह सोचते हैं, जिसने एक बार जुर्म की, वो जिन्दगी पर मुझे बना रहे, उसकी आने वाली पीडिया मुझे बनी रहेंगी, तो बात करना बेकार, लेकिन हम आपको यह बता देना चाहते हैं, अगर दौलत का भूत आज भी हमारे सर पर सवार होता, तो हम आपके दरवाजे पर नहीं आते हैं, हम अपने बेटे के लिए, मालदार से मालदार घराने की लड़की हासिल कर सकते हैं, लेकिन, लेकिन हम आपके पास रहें, क्योंकि हम यह जान चुके हैं, कि जिन्दगी मे सबसे बड़ी दौलत प्यार है, और यह दोनों बच्चे, एक दूसरे के प्यार की दौलत से माला माल हैं, आप सोच लेज़ें, शायद हमारी बात आपके समझ में आ जाएं, पेटा, आज तक हर काम हम ही करते हैं, मगर अब हम ठक गए हैं, तुम में एक जिम्मेदार इंसन बनने के काबिल हो चुके हैं, यह लो चाबिया, हम चाहते हैं, आज से हर जिम्मेदारी का बोज, तुम ही सभागो, करक मार्श रक अर हम कश्मीर जाकर आराम की जिंदकी गज़ारें डाइट, बेस्ट आपलक में साम लाला ला लाला ना मचुमित कुमरे में बंड़ हो लाला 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 ये क्या असो में बहार गलो गलजार खुष्बू की फुहारी फुह विए जो मुझे मालूम होता कि शादे की बात भी तुम्हारा बच्पना नहीं जाएका तो मैं तुमसे कभी शादी नहीं करती है लेकिन इसमें बच्पने की क्या बात है, ये सब कुछ सर्फ पहली रात को होता है, सुहाग रात को, मैं पुष्ता हूँ, हर रात सुहाग रात क्यों नहीं हो सकती, मतलब, मतलब ये, हर रात तु मुझ में एक नया दुला देखे, और मैं तुझ में एक नहीं दुला, आज से हर रात तु यहां सच जच के बैठ जाये कर घूंगट निकाले ऐसे यह दूद का लास देज में कहा से आ गया इसे तु बाजू में करो मैं बाहर से दुला बन कराऊंगा यह दिखो अरे यार तो से क्यों भी सीरियस यार इसमें है क्या बाता है यह गूंगट बहुत इंपॉर्टन है इसे रखो अच्छा मैं दुला बनकर आता हूं बार देशा क्या कर रही है क्या हुआ हुआ कुछ नहीं मैं अंदर जटका खाकर रहते आया जैसे दस बार और और तो ने धक मनू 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 आगे तो बोलो ऐसे बात करोगी जब मैं मनू कहूं तो शर्मा कर कहना मनू इतनी जोर से नहीं मनू कितनी अजीव रात है सारे जहां में ढूंडा आसमा में ढूंडा मगर चांद कहीं भी नहीं है यहां है मेरे घर में मेरे पार मनू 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 को मनू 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 यह क्या है तो प्यो ना प्यो ना तुम चांते हो मैं थमज़ा पीती हूं यह तो रियरसल है इसे थमज़ब समझ कर पी लो अभी नहीं आद में क्यों दूद पीने से मुझे नींद आ जाती है तो फिर छोड़ो इस तूद को मनू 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 यह क्या अब तब जो हुआ और यह अब जो होगा और यह असली बात है हम अंगर आ सकती ही आई आये नमस्का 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 नमस्ते जी आदा भर सादा अब आपके पास एक जिंती लेकर आए हैं अब लोग सब आइका के मेंबर हैं आइका मतलब आइका ए-आ-ए-क-ए-आ-ए-क- all-India कड़का एसोसियेशन कड़का एसोसियेशन इस एसोसियेशन के नाम तो पहली बार सुना है जी आपकी तरह मर्स्डीज इंपाला में घूमा करते थे हवाई जहाज में उड़ा करते थे लेकिन आज इनके पास बस में बैठने के लिए पैसे नहीं रवी बाबू आप तो दान वीर करन है आप खुदी सोचिये क्या हम पैदल चल सकते हैं आपको हमें चंदा देना चाहिए कि सट कारायारी आपको हम ब्रकार सब corresponds कर दिते हैं लेखेक करेंश करेंद थाव में इक लाक रुप़ेक की शालीग शम指 कोडे 13-88 जो नेकिक फुट वाले एंग गिवट के अठीव करकि द्राश ऑन काल चाहुत एक लाक रुप़े है शालीगा गातकि है वोग व्याट नाज तक प्रॉपर देका उस मक्यच उसने लाख रुपर दिया है तो पर हम एक लाख दसतार रुपर देंगे वह तो ने हम जल्दी आना थीक अजिक सवाग रास्ते है हम भी है यह जाओ गा जाओ गाओ उससे पहले हम लोग इवनिंग शोप पिचर जाएंगे तो ठीक है तीन बजे क्यों तीन से चे मैंतनी शोप यह जलो जल्दिका तुम रोज लेट जाते हो अरे देखो देखो छोटे मालिक की तस्वीर चपी अखबार में उन्होंने एक लाग दस हजार रुपया चंदा दिय आल इंडिया कड़का एसोसेशन को अरे यह तो कुछ भी नहीं है सिवग राम जी वो दस लाग भी दे सकते हैं बाप की कमाई दौलत है दोनों हातों से लुटा रहे है मुझे तो यहीं डर है कि अगर वो ऐसा ही करते रहे तो एक दिन वो इसी ओल इंडिया कड़का एसोसे आपकी कमाई दौलत है दोनों हातों से लुटा रहे है प्राइब दौलत है जो प्राइब दौलत है अगर जी विस्तर जावट को लेकर मेरे ओफिस में आईए मिस्टर जावट यह सर हमारी जितनी भी कंपनिया है मैं उन सब की अप्टूडेट बैलन शीट देखना चाहता हूं अभी और इसी वक्त जी सुना नहीं आपने बैलन शीट लेकर आई फॉरन रिसल लेकर थोड़ा थाम लगया सर कितना टाम लगीगा एक दिन एक हफ्ता एक महिना एक साल जी वह कितना टाम लगी जो भी हो जब तक सब काजाब मेरी टेबल पर नहीं आते मैं यहीं बेटा हूं चाहिए जैए अपने प्लीज गो कि चोटे मालिक आपको हमारी बाते सुनके बुरा तो नहीं लगा आज आपकी बातों ने मेरी आंखे खुल दी आप कमाई और बाप कमाई में बहुत फर्क है रुपया खर्च करने से पहले इंसान को रुपया खुद कमाना चाहिए डेडी की कमाई हुई बहुत दौलत है लेकिन वो उनकी अमानत है आज से मैं अपनी कमाई शुरू करूंगा अपनी कि अपनी है अपनी है यह अपनी है यह अपनी है यह अपनी है यह वह बात बुस्या में जाए मनु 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 दर्वाजा खोलो जानता हूं तुक जो नारा सो पर क्या गरूं कुछ बात ऐसी हो गए कि मैं भूल गया यह अनु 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 दर्वाजा को मनु अक्रम ज्वाजा अनु अनु पर खोले अनु अनु वुद्वाजा अनुद मणु मनु जाला वखया यह अनु उपनी मनु मुझेविक रहा यह अनु मनु चल अगे ना तो फिल कभी पैड़ूं में नहीं आंगा वद्वे तूब किया समझती है तूब दर्मादा नहीं खोलेगी तो मैं कर दो नहीं सकता क्या मैं जा रहा हूं मननू अरे यह तो समझ सो गई ठीक है सोजा मैं भी चला कि अगया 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 कि झाल कि अप्री उपके बश्राइब बार्श जाप परॉबा कि एा। कि एा।-ा परॉबाव पर इा।-ा। कि एा।-ा।-ाथ-ा। कि एा।-ा।-ा।-ा। अड़्य कि एा। कौन है अब मैं सोना जोएलरी एमपोरियम से आऊं सर किसलिए तल मेम साब ने जड़ाओं निकलिस लाने को कहा था सर आइसी और यह बिल भी कि अब चालीस हजार रुपे तुम्हारी दुकान के मालिक का नाम क्या है हरी जरी वाला जाकर अपने मालिक से कहो जब लेडिस इतनी किमती चीज़ और करती है तो भीजने से पहले फोन करके घर के मालिक से बात करनी चाहिए कि कल सुबह मारे आफिस में आना और रुपे ले जाना ओकी से ठेहरो आफिस जाने की कोई जरुवत नहीं कल सुबह मुझ से आके रुपे ले जाना मनू अब तुम जाओ मनू तुम नहीं जानती मैंने उसे कलाने के लिए जानने की जरुवत भी नहीं तुम्हारा जी चाहे तो एक लाग दस हजार रुपे शहर के लोफरों को दे सकते हैं कि अखबारों में तुम्हारी फोटो छपेगी है ना लेकिन मैं 40,000 का नेकलिस खरीदना चाहो तो पाप अखबारों में तुम्हारी फोटो भी तुम्हारी चपेगी शेडा तुम समझती है मैं सब समझती हूं अब जितना जीचाह खर्च कर सकता है उसे कोई पूछने वाला नहीं लेकिन और एक रुपया भी खर्च करते तो उसे पूछा जाता है क्यों किया किसले किया किसे कौशह होती है लेकिन यह बात तुम मिर्द लोगी समझते नहीं मंनू नहीं यह बात नहीं तो फिर ऑफ़िर बोलो आम ऑनोटे फूल मैं जानती हूं जो तुमने कहा ह्यों कियू कह सारी जादाद तुमारी है रुपया तुमारा है तुम कैस समझते हो यह नेकलेस में अप क्या बात है बैटी पापा मुझे चलीस हजार रुपे की जरुरत है किसलिए वो में बाद में बताऊंगी पहले आप रुपे भेज दिजे अभी इसी वक्त ऐसी क्या जरुता पड़ी है कुछ पता भी तुचले अगर मैं नहीं बताऊं तो आप रुपे नहीं बेज़ेंगे क्या देखो वैटी जब तक तुम्हारी शादी नहीं हूई थी तुम अपने पापा की बेटी अब तुम्हारी शादी हो गई है तुम अपने पती की पत्नी को माबाप या रिष्टेदार पती को बताए बिना अगर एक रुपया भी दें तो पत्नी के प्याता जीवन में बिकाड़ हो सकता है और मैं नहीं चाहता तुम्हें कोई ऐसी बात पर सामना करना कर रहा है यू मील आप रुपय देने से इंकार कर रहें क्या इंकार नहीं कर रहा है अगर तुम मुझे अपनी जरुत नहीं बताओगी तो मैं रवी से पूछ के तुम्हें रुपय भीज देंगा आपको ना किसी से पूछने की जरुवत है ना रुपय भेजने की आई डों नीड एनिटिंग यह लोग आप निकलिस पापस कर रहे हैं या मैं इतनी अमीर नहीं जो यह निकलिस खरीज सकूँ मेरे पास रुपय होंगे तो मैं दुकान से आके ले जाओंगी आम सॉरी मैंने आपको तकलीफ दी जी कोई बात नहीं नमस्त कि अधिशना करें आपको कि मैं साथे ज़्दी चले जाया करते थे अब तो नहीं जाते नहीं अब बजने में जब तक नहीं जाते हैं हम कैसे जा सकते हैं वेम सब कहा है कुछ कम रहे हैं साहब आज भी सारा दिन कुछ नहीं खाया मनु यह सब क्या है इस घर में सिर्फ दो है और तुम इस कमरे में पड़ी और मैं उस कमरे में तुमने कुछ खाया ना मैंने कुछ आखर आखर हुआ क्या है तुम नहीं जानते क्या हुआ सिर्फ इतना हुआ कि मैंने उस आदमी से कहा कि कल दफ्टर में आकर उपे ले जाओ और क्या मैं तुम्हारे बात की असली मैंने जानती हूँ तुमने कहा कि फोन करके पहले तुम्हारी इजाज़त लेनी चाहिए थी इसका क्या मतलब हो मुझे इस घर में कोई आजादी नहीं मैं सिर्फ तुम्हारी हुला हूँ है ना नहीं मनी मेरा यह मतलब हर्गीज नहीं था मैंने जो कुछ भी कहा था किसी और वज़े से कहा तुमने भी अतराद उठाए था कि मैंने शेहर के लोपनों को रुपया दिया कि उससे एक लाग दस हजार रुपए ने मेरे लिए एक लाग दस हजार सवाल खड़े करता है कि मेरे इर्द गर्द लोग फिक्रे करतें लगे कि मैं बाप की दौलत लुटा रहा हूँ ये भी कहने लगे कि मुझे रुपय की गदर तब मालू होती अगर मैंने रुपया ख कहते हैं कि तुम अपने ससुर की दौलत पर एश कर रही है तो क्या तो तो अच्छा लगता हूं तुम्हें कसम है मॉन्यू सच सच बता एक पत्नी अपने पती की कमाई पर जीना चाहेगी या किसी और की कमाई पर तुम्हें पताना चाहता था उस दिन जब तुमने निकले साओर किया तब मेरी पास अपनी कमाई की फुटी कॉडी ना थी लेकिन अब सब्सक्राइब तुम्हारी हर मांग हर ज़रूरत मैं अपनी कमाई से पुरी कर दोएगा okay I'm sorry love means never having to say sorry I'm झाल झाल इन हसीन बादियों से इन हसीन बादियों से दोचा नजारे चुराले तो चले चुराले तो चले कितनो बड़ा गमर है दोचा सिद्मारे चुराले तो चले चुराले तो चले इन हसीन बादियों से दोचा नजारे चुराले तो चले चुराले तो चले चुराले तो चले कही कोई जरना गजलगा रहा है कही कोई बुल-बुल तरा ना सुनाएं यहां हाल ये है के सांसों किले पर कही कोई जरना गजलगा रहा है कही कोई बुल-बुल तरा ना सुनाएं यहां हाल ये है के सांसों किले पर खयालों में गोया बदल गुल-बुनाएं इन अजीज जुन्टों से दो चार शरारे चुरा ले तो चले चुरा ले तो चले इन हसी मादियों से दो चार नजारे चुरा ले तो चले चुरा ले तो चले कार ले तो चुरा ले अमारी कहानी शुरू हो दे है समझ लो जवानी शुरू हो गई है कई मोड हमने ते कर लिये है नई जिन्दगानी शुरू हो गई है इन मज़़ोरे मनज़ों से दो चांब सहारे चुरानी तो चले इन मसीन वादियों से दो चांब नज़ारे चुरानी तो चले इतना बड़ा गगन है दो चांब सितारे चुरा ले तो चले इन मसीन वादियों से दो चांब नज़ारे चुरानी तो चले चुरानी तो चले चुरानी तो चले मनौ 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 जल्दी देरो नहीं बड़ा लेकर आओ किया वाद वह पहले मूह तो मिठा करो पर क्यूं आज जानते हो क्या है क्या है मुझे मालम का तुम्हें याद नहीं रहेगा मर गए आज मेरा बर्दे है दत्र की एपी बर्दे टू यू एपी बर्दे टू यू अच्छा बर्देगल आज तुम्हारे लिए क्या तोफाले करा हूं कुछ भी नहीं आज शाम को मैंने पार्टी रखी है बहुत सारे लोग और तुम एक्जाटली छे बजे आजाना मैं ठीक दो बजे आओंगा दो बजे क्यों मैं इतनी शो आई इस बाटा बैठो मनू नाश्ता जल्दी लाओ मानी शो के बारे में क्या ख्याल है बिल्कुल नहीं लड़ी फूल जल्दी करो जल्दी लगाओ वारो क्या करता है कि में कुछिए कॉछ कर रही है लिगन फेलर हैटनी यहां पैचान है तो यह करहेँ हम हँए करो पाट बन जायले आज रात को लोग जा रहे हैं इसलिए शाम को छे बजे मैंने उनसे आपटमें तुछ कर दिया है ट्रवजे इप टोपी लेट बाद नहीं डिक्राइब अजय घ्यां कि अजय कि अजय आजय को है थान कि अजय को अ अ पर लगाव विदे शाम है है अजय यहाव जिए आख अच्छों करके पता लगाओ अभी तक है यह पुछ जो पार जाए प्लीजुज हो भी आते होंगे पहुत देर हो चुकिए हम एक जरुरी जाना जाना प्लीज पांश मिर उप जाए प्लीज मेडम चोटे माने किसी जरुरी काम से ताजमान होटल चले गए है बाजमें कि आफ। बावा रवाने हैं यह लो प्रीसक प्रीड दूड जूए अंड़िवस से लेगांब है अब इस ते इमकार इन दुटे रेकर शड़िवसादेटर अटीक अपर्शन पार्टी में है पार्टी इस मैडम इस वेरी अरजंट में की वाइफ बुल रहीं हूं स्वारी मैडम उनकी इंस्टॉक्शन है उनकी इस्टर्ब ना किया जाए कि में है झाल कि अर्जंट ना कि इस रजजा रहा हूं कर दो कर दो कर दो कर दो किसी ऐसी जगह जहां मेरी भी कुछ कादर हो आइम सावी मनु यह रखो वही नेकलेस है एपी वर्ड़ दे तु यह नहीं जाये मुझे यह मनु बात यह के अच्छानक कुछ काम इस दुनिया मैं किसे काम दो तु अच्छानक काम नहीं होता लेकिन वह भी शाम होते हैं अपने घर लोटते हैं अपनी बीवी के पास बच्छों के पास अगर वह अपना काम वक्त पर बंद करके घर आ सकते तो क्या तुम नहीं आ सकते मनु तुम्हें आज का दिन याद रहा ना मैं किसी बात कर अगर आज का दिन याद न रहता तो यह नेकलस लाना कैसे याद रहता कि यह नेकलस तुम मेरी लिए नहीं अपनी गलती पर परदा डालने के लिए लाए हो तुम अपनी तौलर से कुछ भी खरीज सकते हो मगर एक बीवी को नहीं है मनु तूपर चल मैं तुझे सब कुछ बता दाओ क्या बताओ कि मुझे हर गलती के लिए आदमी पचास बहाने बना सकता है चोर और खूनी भी अपना जुर्म चुपाने के लिए कोई ना कोई कहानी सुना देते हैं उसी तरह तुम मुझे बेव को बनाना चाहते हूं में बन कर दिया जब तुम्हारा चीचा थोड़ी तरी के लिए दिर्वाजा खोल दिया तुम कहो हसो तो मुझे हसना पड़ेगा तुम कहो रो तो मुझे रोना पड़ेगा मुझे नहीं चाहिए यह जिन लेगी मनु तुम समझते क्यों अगर मैं आज महाना गया होता तो लगा जा रहे थे वो लोग तुम्हारा इंतजार नहीं कर सकते लेकिन जनम दिन को तुम्हारा इंतजार करना चाहिए महमानों को तुम्हारा इंतजार करना चाहिए अगर महमान तुम्हारा इंतजार ना कर सके पत्नी को तो जरूरी तुम्हारा इंतजार करना चाहिए क्य मनो करोडों की खातिर तुम अपनी बीवी को भी छोड़ सकते हो मनो करोडों की खातिर दुबारा किसी और से भी शादी कर सकते हैं किया कंज श Mai यह सब आ मैं हैं इस तो एफ उडिय आपे मुझे गर OH okay यह कोड़िये मुझे ठास आपे इसं हम के बंत्र मैं भ़ानी कि भुर्वाएख लापके आप saturated कि अभी कि देड़ी कि आपका बहु कहां है तो हमेशा के लिए घर चोड़कर चली गए ऐसा क्यों किया उसने वह सक्षिद्धी और नौ तुमने उसके साथ बुरा सालूप किया कि तुम दोनों एक दूसरे से बहुत प्रेम करते हैं हमारा ख्याल था तुम दोनों बड़ी सुखी जिन्दगी गुजारोगी लेकिन ये बीवी पर हाथ उठाने की सब बेदा तुमने कहां से देगी चुराब दो तुमने बाकी सब कुछ बताया है उन्होंने इसकी वज़े नहीं बताई अगर वही वज़े है तो गलती तुम्हारी है जाकर माफी मांगो उससे और उसे वापस लेया देडी येस नहीं डेडी आप उसे नहीं वह इतनी मगरूर बद्दिमाग है ऐसी और फैमली लाइफ के काबिल है किसी चीज़ को समझने के लिए तैयारी नहीं है इसलिए मैंने उसकी कोई परवा नहीं हुआ है रवी तो मौरत को नहीं जाते है जब तुम उससे प्रेम करते हूं उस वक्त वो देवी है जिसकी यह रुड़्या की दे बीजादी के बाद वह प्यारी विगता यह तुम्हारी जिंदगी का स्वर्ग बनादेता है पुश्काल उसके संतान होती ह特व दी बासल दोम पकी देवी यह जो सिर्फ यह में उसे सच्छा सहरा देता है। बेटा, औरत प्यार का सावन है। जो मर्द की जिन्दगी में सुख ही सुख बर्थाता है। अपना सब कुछ निचावर कर देता है। लेकिन उसे प्यार के अमर्द से सिंचना पड़ता है। वो सावन तुमारे घर में आया और बर्सा। लेकिन तुमने उसे निराश और प्यासा अपने घर से निकाल दिया। ऑरत के बिना घर घर नहीं। तबता हुआ रिगिस्तान है, जलता हुआ शम्चान है। रवी, मर्द का दिन तब शुरू होता है, जब सुरज चड़ता है। और दिन तब शुरू होता है, जब सुरज धलता है। वर्द दिन बर कहीं भी जाए, कुछ भी करें। और अवरत कभी नाराजी है। कोई सवाल नहीं पूछती है। क्योंकि वो जानती है, दिन ढलने के बाद जब घर में उचाला होगा। तब से अगली सुबा तक उसके पती का सारा वक्त उसके और उसके बच्चों के लिए। शाम होते ही, वो नहा दोकर बंठन करते। अपने घर के दर्वाजे पर खड़ी इंतजार करते। किस के लिए है, अपने पती के लिए, पती को आने में देर हो जाए, तो उसे चिंता होते। इंतजार बढ़ जाए, तो वो चिंता दर्व में बदल जाती है। और फिर होले होले दर्द गुस्से की ज्वाला बनकर बढ़क होता है उससे की उजाग को शान्त करना हर पती की जिम्मेदारी है रवी मैं मानता हूं लेरी कि आपने जो कुछ भी कहा है वो ठीक है लेकिन उसे भी तो यह समझना चाहिए कि उस रोज में वक्त पर क्यों नहीं पहुंच सका मेरी क्या मजबूरी थी क्या मजबूरी थी बिजनेस दौलत कमाने का भूत तुमारे सर पर जो सवार है जू जू दौलत बढ़ती है परिशानी भी बढ़ती है तुम हमसे पुछ सकते हैं कि हमने इतना रुप्या क्यों कमाता है इसलिए कि हम ना समझते हैं हमारी अकल पर परदा पड़ा हुआ था हम पागलों की तरह इस दौलत के पीछे भागते रहें इस अंधी दौड में हमने दौलत को जीत लिया लेकिन बाद में हमें पता चला कि हमने क्या हार दी आ हार दी आपने मुझे याद किया सर मिस्टर जगर्नाथ आपके बारे में हमारी राय कुछ और था हम नहीं जानते थे कि आप इतनी खेंगा निकले सी उसे कूई बूब यह प्यदी क्यों नहीं कई ची यह वक्त पर पूरी नहीं हो सकते तो नहीं अ इसका जवाब मैंनी सकता लेकिन इतना जरूर्द कह सकता हो मैं ओफिस में कर सकते थे किसी छुटी के दिन काम कर सकते ते इसके लिए आपका एक्षर उवर्टाइम की पैसे मिल सकते थे मुझे टायं करने का या ज़रूरत से जाधा रुपह कमाने का क्योंड़ इसँ and मैं ना समझ नहीं हूँ कि रुपों की खातर अपनी बीवी और अपने परिवार को भूल जाओं मिस्टर जगनाथ जी आप के बाद का वक्त मेरे परिवार का है इतवार यह चुटी का कोई भी दिन मैं अपने परिवार के साथ गुजारता हूँ और वो वक्त मैं किसी दी कीमत पर आफिस के काम में लगा सकता है आप कहना क्या चाहते हैं सिर्फ आप ही एक इनसान है जिसका घर है बीवी है हमारा कुछ कि सका फैसले तो targets की आप सकते हैं कि यह कुए हम घर बार बुलाकर दिन रात काम कर रहें वह अपनीror करें कर रहें में यहां करते हैं कि आप इस देश के सबसे बड़े आदिने जितनी दौलत आपके पास है और इसके पास नहीं मिस्टर जगनाती जैस मिस्टर चंदरकान इस जिर जदगी में जब पहला एक रुपया कमाता है इसके बाद हो एक रुपया उससे मेहनत करवाता है शांपी और पोका अपनी तरफ अगर आपको मेरा काम करने का तरीका पसंद नहीं है तो मैं भी इस्तिफ़ा दे सकता हूं मगर आपकी खाते मैं अपने असूल अपना परिवार कुर्बान नहीं कर सकता है अब जा सकते हैं कि अज़ा कि अज़ान यह दॉलत यह आरां यह सब कुछ मुझे नहीं चाहिए अपने दिल के किसी कोने में मुझे थोड़े से चखा देते जिए अपनी शोहरत की खाते अपने खमन की खाते आप यह साबित करना चाहते हैं के आप इस बरिश के सब से बड़े आजमें कि त नी तौलत आपके पास है और कि शंirk में म τα सब आप मुझे पता सकती है मुझे क्या हुआ है मैं आपकी पती से बत करने hard बिमार तो मैं अप मेरा ही ईलाज करने वाली है už दर भा ही बीचे पेंगी फिर मुझे पताने में हर्च क्या है कुछ बाते ऐसी है जिनके बारे में आपके पती ही फैसला कर सकते है फैसला करने के लिए उनके पास वाक्त नहीं है डॉक्टर उनके पास जो वाक्त है वो उनके बिसनेस के लिए काफी नहीं होता वो कब आते हैं, कब जाते हैं, खर में कोई नहीं कह सकता चान्ती चान्ती क्या वो, तुम, तुम यहां क्यों आई है, क्या बात है डॉक्टर आप एक मिनिट मेरे साथाई है, आप यहीं बैठिए अ काई बात है, हैं, तुम यहीं दूग सर्वी तुम यहीं बात है, यहीं है, यहीं है, दूम, तुम, तुम यहीं है अध कि डॉक्टर निक्या काही प्रश्व долine को मैं जल्दी मर्च यांगी ही ना नहीं शाørती पॉसकर मरश ने स्ट्बारा है और है मतीज मोर्ष कर गरका है अपनी हशालत चाहा है अभ प्राफ याप से बाफसे करने की तभी मैं अपने हालत के बार में समझ की थी तुम्हें कुछ नहीं होगा कुछ नहीं होगा कुछ नहीं होगा कि अब अब कि अब कि अब कि अब कि अब जो, प्रिक्ट भाजो में अधरी कि अधर्गर के समत्रे पल्दें अमारी का अधर्गर में पल्दू अलो, हम बल्रे हैं, तो प्रिक्ट कर दोके लिए, जिए प्रिक्टा रहा हुआ। जबकराम हमारी टेबल पर एक विजिटिंग कार्ड पड़ा है नाम है टॉम लेरी उस पर उनका अमेरिका का एड्रेस और टेलीफोन नमर लिखा है और अमेरिका कॉल बुक करो और ऑपरेटर से कहना के कॉल हमें घर पर दे तुछ सुनो तुम्हारी मालकें और हमारे अमेरिक जितने जल्दी ओसरें शांति क्या वो शांति मैं सोच रही थी मेरे लिए इस तरह बीमार होना भी खुश्किसमति की बात है नहीं शांति यह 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 तुम क्या कह रही हो हाँ आज मैं बहुत खुश हो जी अब मेरी खातिर खुश दॉक्टर के पास आए मुझे अपने पास गारी में बिठा खर खर तक लाए फिर अपनी बासों का सहरा देकर मुझे भी सर पे लिटाया और अब अब अपने साथ मुझे है मेरी कर ले जा रहे है मुझे मुझे और और क्या चाहिए अब अब मुझे किसी इलाज की जरूरत नहीं है शानती है यह यह खुशी मेरी बिमारी को दूर करतेगी जी शानती है आज से तुम हमेशा हमारे साथ रहोगी हमारे पास रहोगी हम तुमें एक मिनिट के लिए भी अपनी आँखों से ओजन नहीं होने देंगे शानती है सबी डॉक्टरों ने यह कहा अगर हम दुनिया के सारी दौलत भी लिया है तो अभी कुछ नहीं हो सकता वह सिर्फ उतनी देर ही जी सकती है जितनी देर उसकी बीमारी उसे जीने की इजाज़त दे अगर वो मिर्च मसाले वाला खाना न खाए नमक न खाए तो शायद उसकी जिन्दगी के कुछ दिन बढ़ सकते है समझ में नहीं आता क्या करें आज कुछ चटपटा खाने को हमारा बहुत चीज कर रहा है खान समय से कहो मिर्ची मसाला टाल के मेरली सुखे चानी बनाए मसाला भर के सिमला मिर्च बनाए बेंगन बनाए बहुत तिन से खाया नहीं ना उसे तेल यह घीमी बनी वही कोई चीज ने खानी चाहिए हमारे लिए बेसी घी की पुरिया बनवाओ और साथ धेर सारा हम काचार भी रखना और मिठा मिठा तो उसके लिए जहर है और हां हमारे लिए खीर जरूर बनवाना बहुत सारी खीर क्या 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 प्रताने क्यों मुझे इतने भूग लगी थी इसलिए मैंने पहली खाना मंगवा लिया अच्छा वह आप आगे साथ साथ खाना खाएंगी श्युश्युश्युश्युश्युश्युश्युश्युश्युश्युश्युश्युश्युश्युश्युश्युश्युश्यु जब तुम सब कुछ खा सकती थी तुम हमारे पास खाने के लिए कुछ नहीं था पर आज सब कुछ है लेकिन तुम्हें खाने के इजासत में मरना तो है फिर क्यों ना खाके मरू शांथ है जब तक हम जिन्दा हैं तुम हमें छोड़कर नहीं जा सकती हमें पूरी उमीद है कि तुम ठीक हो जाओगी तुम यह खाना मत खाओ प्लीज हमारी खातिर श्रीप आज के दिन खाले नहीं थी फिर मैं कभी नहीं मंगूंगी नहीं शांती प्लीज मुन्ने की खातिर जान जी सब्सक्राइब तुम मालकिन के लिए वह लिया आओ कि जान जी खातिर दी तुम मैं से सब्सक्राइब तुम ऊम्नों तुम यह खातिर अजर जाओगी तुम यह खातिर यह खातिर जी तुम नहीं शाँ है इसमें कोई स्वाद नहीं है जी थोड़ा नमक चाहिए शांती समझ लो इसमें नमक भी है आम का अचार भी है सोखे चने भी है शिमला मिर्च भी है मसाले वाले बैंगन भी है खेर भी है अब खानो शांती तो मुझे क्या कमी है तेरा साथ है तो मुझे क्या कमी है पंधेरों से भी मिल रही रोशनी है तेरा साथ है तो सभी कुछ है लेकिन कुछ भी नहीं है तेरा में अगल रही रोशनी है बाग में भरकर तो लोर पारे बाग में भरकर तो लोर पारे गगन का कलेरा समी को प्तारे तो तो से तोड़ी उमर में लोगनी है अची बुरी और खरी बतनी है तेरा साथ है तो तेरा साथ है तो मुझे क्या कमी है तो तेरो से भी मिल रही रोशनी है तेरा साथ है मुझे तु सजा दे मेरी सब खता है अब आगे क्या होगा किसे क्या पता है धुटे दुल तो क्या राक तो तातनी है मेरी जंदिगी दर्द की रगनी है कहे पूल तुझे से रड़ा तुझा ली कहे पूल तुझे से गड़ा तुझा ली खिज़ों में अकेला करेगा क्या माली बता तो ये कैसी आंदी उठी है बहारों में गुल शन की दोली लुटी है दोली लुटी है तेरा सास है तो मुझे क्या कमी है कंधेरों से भी मिल रही रोशनी हमारा ये आली शान महल ये शान हमारे लाक हो रुपे तुमारी मा को एक पल के लिए भी जिन्दा न रह सके जो आदनी को एक पल की जिन्दगी न दे सके वो दौलत किस काम की जो पती को पत्नी के साथ गुजारने का थोड़ा सा वक्त न दे सके वो दौलत किस काम की हम तुमसे पुछते हैं क्या तुम्हें अपनी मां का प्यार मिला नहीं मिला क्योंकि वो मर चुकी है क्योंकि हम सब कुछ भुला कर दिन रात लाखों कमाने में लगे रहें क्या तुम भी उसी रास्ते पर चलना चाहते हो जिस रास्ते पर चलकर हम आज तक पश्टा रहे हैं क्या तुम भी गल्दी कर रभी मुझे मालूम था कि इसका अंजाम यही हो इसलिए मैं शादी के लिए राजी नहीं था लेकिन तुम दोनों ने जिद की अब भुकतों यह अब सुचो कि क्या करना है वही जो ऐसी शादियों के बाद हमेशा होता है तलाक मनु तुम मेरी बेटी की बिर्बाद करके उसका तमाशा देखने आया है जैसा पाप वैसा बेटा फून कासा रितनी आसानी से नहीं जाता मुझे पता था कि एक दिन यहीं होगा है तो नही मैं अपनी बीवी से मिलने आया हूँ तुमसे बात नहीं करना चाहती तुमने शकल नहीं देखना चाहती मनु क्या तुम्हारा आखरी फैसला क्या है जो यह चाहती है मुझे मंजूर है मिस्स रवी कान तुम्हारा अपनी पैसला क्या है जो यह चाहता है मुझे मनजूर है अ इसका मतलब यह है कि तुम दोनों तलाग चाहते एक बदनसीब बात एक बदनसीब ससूर जिसकी बहू और बेड़ा आपके सामने खड़े कागस के एक तुकड़े पर दस्खत करने से शादी ब्या का रिष्टा खतम नहीं हो जाता यह तो जनम जनम का रिष्टा है क्यों बहू तुम तो कहती थी कि तुम्हें रवी के दिल और दिमार से प्यार उस प्यार की खादिर तुम दुनिया से लड़ने के लिए तैयार को अब कहां गया बुट यार और तुम्हें भी बड़ा दावाद के मनू के बगड़ तुम जिन्दा नहीं रह सकते हैं अब क्या हो गया कहां गये वह दावे जिनके बल्बूते पर तुम्हें शादी की थी शादी के लफ का मतलब समझते तो इस हालत पर ना पहुंचते शादी का मतलब है विश्वास और प्यार से एक दूसरे को संपूर्ण बनाना एक दूसरे की कमियों को अपनी खुबियों कि रशे जीAgap कि मिल जिनिया के तमाम रिश्टों में अभी पत्माब के मैं ने इसलिए इसने समझे रही जादा लेकिन उनी समस्यों काहल इसी रिस्प above ह लां कर अगर तो क्या अपती ना कि आयरUST है फिरुक क्यों होस्ते क्यों झाल खिए तुम दोंड़ अपना अपना हंकार दुद happy लेकिन लेकिन हमारे मरने केबड़ हम अपने जीत जी अपनी आखों के सामने यह कभी नहीं होने देंगे कभी नहीं होने देंगे कभी नहीं देंगे और डाडी मातसी構 तुर जाना चाहते हैं, मागर हमाई पत्मी हमसे बाद दूर है आज उसके पाद जाना चाहते है हाँ मनमनी चल्दिर रहे चलो जाना चाहते है कि अगुद दॉद न कि अधी के अधी कि अधी अधी अमें भाव सर्दीजिए फीजिए ने बाव कर दीजिए कि ब kick कि एफ और कि एज जरे कि एफ एजय को आदे एचाद बागे कि एे खूर नम कि वλά